हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल LEARNING CAFE में। आज के वीडियो में बीपीएससी Edu teria का सेट सेवन शुरू करेंगे। सेट सिक्स तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं या आप प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, जिससे मेरा मोटिवेशन बना रहता है। तो चलिए सेट सेवन को शुरू कर लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, इनमें से बिहार का कौन सा जिला पश्चिम बंगाल एवं झारखंड तथा गंगा नदी तीनों के साथ सीमा निर्धारित करता है? केवल कटिहार जिला, ऑप्शन ए हो जाएगा केवल कटिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज़ाद दस्ता का गठन किसके द्वारा किया गया? जयप्रकाश नारायण के द्वारा किया गया। दोस्तों आपको दो से तीन सेकंड का समय दिया जाएगा सही उत्तर सोचने का, फिर आप वीडियो के लास्ट में कमेंट कीजिएगा एक सौ पचास में से आपका स्कोर कितना रहा। अगला क्वेश्चन, पटना का नाम मध्यकाल में अजीमाबाद किसने दिया? सत्रह सौ दो ईस्वी में औरंगजेब का पुत्र अजीम बिहार का सूबेदार बना, जिसने पटना का पुनर्निर्माण कराकर इसे अजीमाबाद नाम दिया। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, अजीम के द्वारा। ऋग्वेद में बिहार के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? ऋग्वेद में बिहार के लिए कीकट शब्द का प्रयोग किया गया है, जबकि प्रेमगंध को इसका शासक बताया गया है। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, कीकट शब्द। बिहार में महात्मा गांधी द्वारा भारत में चलाए गए सत्याग्रह से जुड़ा पहला स्थल कौन था? तो सबसे पहला स्थल जो था वो चंपारण जिला, ऑप्शन सी हो जाएगा चंपारण जिला। असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में द मदरलैंड नामक अखबार का प्रकाशन किसके द्वारा शुरू किया गया? मजरुल हक के द्वारा, ऑप्शन ए हो जाएगा। राज्य में असहयोग आंदोलन से संबंधित कार्यक्रमों के प्रचार प्रसार तथा राष्ट्रीय भावना को उभारने के उद्देश्य से मजरुल हक द्वारा तीस सितंबर उन्नीस सौ इक्कीस को सदाकत आश्रम से द मदरलैंड नामक अखबार का प्रकाशन शुरू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? पाल वंश को दिया जाता है। ऑप्शन ए हो जाएगा सही उत्तर। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना का श्रेय पाल वंश को जाता है। पाल शासक धर्मपाल ने विक्रमशिला महाविहार या विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। धर्मपाल के पिता गोपाल ने नालंदा में उदंतपुरी महाविहार या विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन देखिए, कौटिल्यकृत अर्थशास्त्र में राज शब्दोपजीवी संघ शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? लिच्छवी के लिए किया गया है। ऑप्शन बी हो जाएगा सही उत्तर, लिच्छवी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेरशाह ने मुगल शासक हुमायूं को कहाँ पराजित किया था?
चौसा के युद्ध में, ऑप्शन ए हो जाएगा। शेरशाह ने मुगल शासक हुमायूं को 26 जून पंद्रह ईस्वी को चौसा के युद्ध में और इसके बाद 1540 में बिलग्राम कन्नौज के युद्ध में पराजित किया। शेरशाह सूरी 1540 से लेकर 1545 तक दिल्ली का शासक रहा। बिहार में आधुनिक शिक्षा का आरंभ कब से हुआ? 1535 ईस्वी में। बिहार विद्यापीठ की स्थापना कब की गई? 1921 ईस्वी में की गई। गांधी जी द्वारा 6 फरवरी 1921 को बिहार के सदाकत आश्रम में बिहार विद्यापीठ की स्थापना की गई। मजरुल हक को इसका कुलाधिपति तथा ब्रज किशोर प्रसाद को कुलपति और प्राचार्य पद पर राजेंद्र प्रसाद को नियुक्त किया गया। बिहार में आरंभिक मानव के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? पैसरा मुंगेर से प्राप्त हुए हैं। ह्वेनसांग ने चेननपो शब्द का प्रयोग किस क्षेत्र के लिए किया है? ह्वेनसांग ने चेननपो शब्द का प्रयोग चंपा के लिए किया है। चंपा वर्तमान भागलपुर के निकट थी और यह अंग महाजनपद की राजधानी थी। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा चंपा के लिए। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में विधान परिषद के सृजन और विघटन के उपबंध अंतर्विष्ट है? अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में। संसद के दो सत्रों के मध्य किसी भी स्थिति में अधिकतम कितनी अवधि का अंतराल हो सकता है? आर्टिकल पचासी एक के अनुसार संसद के दो सत्रों के बीच किसी भी स्थिति में छः माह से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा छः माह। निम्नलिखित में से कौन सा विषय संघ सूची में सम्मिलित नहीं है? भूमि, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। भूमि राज्य सूची का विषय है। भारत में बैंकों का पहली बार राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? भारत में सर्वप्रथम चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को किया गया था। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनहत्तर में। इसके बाद 1980 में छह बैंकों का सरकार ने राष्ट्रीयकरण किया। निम्नलिखित में से कौन सा विषय अवशिष्ट शक्तियों में शामिल है? साइबर कानून। साइबर कानून अवशिष्ट शक्तियों में शामिल है, जबकि शराब राज्य सूची तथा विदेश व्यापार एवं मुद्रा संघ सूची के विषय हैं। वर्ष 1990 में अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना निम्नलिखित में से किसकी अनुशंसा पर की गई थी? सरकारिया आयोग की अनुशंसा पर। महाधिवक्ता निम्नलिखित में किसके प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है? राज्यपाल के। ऑप्शन सी हो जाएगा। राज्य सरकार को कानूनी मामलों में सलाह देने के लिए महाधिवक्ता होता है। राज्यपाल द्वारा इनकी नियुक्ति की जाती है और यह उन्हीं के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है।
निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पर आपको गलत को चुनना है। पहला देखिए, नागालैंड उन्नीस सौ तिरसठ गठन का जो वर्ष है उन्नीस सौ तिरसठ, तो पहला सही है। गोवा उन्नीस सौ सतासी, ये भी सही है। सिक्किम उन्नीस सौ चौहत्तर, ये गलत है, आपको गलत को ही चुनना है, तो ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिक्किम का जो गठन हुआ था उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ था। भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक में अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया था, तो ऑप्शन जो है इसका बी राइट आंसर हो जाएगा, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। संविधान सभा का दूसरी जो बैठक हुआ था 11 दिसंबर 1946 को, उसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी अस्थायी अध्यक्ष जो है वो चुना गया था। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द किस वर्ष जोड़ा गया था? भारतीय संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा 1976 में संविधान की उद्देशिका में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष तथा अखंडता शब्द जोड़े गए थे। ऑप्शन जो है इसका सी राइट आंसर हो जाएगा 1976 में। भारत में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत कब हुई? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में। 2011 की जनगणना के अनुसार देश की जनसंख्या में बिहार की जनसंख्या की भागीदारी कितनी है? बिहार की जनसंख्या की भागीदारी 8.6% है। बिहार बजट के अनुसार राज्य का हड्डी रोग का सबसे बड़ा स्पेशलिटी अस्पताल किसे बनाया जाएगा? लोकनायक जयप्रकाश नारायण अस्पताल को। प्रति व्यक्ति सकल जिला घरेलू उत्पाद 2017 से 18 के आंकड़े पर बिहार के तीन सबसे समृद्ध जिले कौन हैं? पटना, बेगूसराय और मुंगेर। वर्ष 2019 से 20 में बिहार में सकल राज्य घरेलू उत्पाद में वृद्धि दर कितनी रही? 10.5 प्रतिशत। भारतीय पर्यटन सांख्यिकी 2019 के अनुसार वर्ष 2018 में विदेशी पर्यटकों के आगमन में लिहाज से बिहार का स्थान है। देश में बिहार का जो है वो नौवां स्थान है। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, देश में नौवां स्थान। कौन का पूर्ति वक्र मूल बिंदु से होकर गुजरता है? इकाई के बराबर। किस बाजार में कीमत विभेदीकृत होता है? एकाधिकार में। ऑप्शन बी हो जाएगा सही उत्तर, एकाधिकार। संतुलन कीमत निर्धारित करने वाले कारक कौन हैं? संतुलन कीमत वस्तु की मांग एवं पूर्ति दोनों के आधार पर की जाती है। जिस बिंदु पर मांग और पूर्ति बराबर हो जाती है वही संतुलन कीमत होता है। ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, एक से अधिक। गांधीवादी अर्थव्यवस्था किस पर आधारित है?
न्याय पर आधारित है। गांधीवादी अर्थव्यवस्था न्याय अर्थात ट्रस्टीशिप पर आधारित है। निम्नलिखित में साधन निर्धारण के तत्व कौन हैं? साधन निर्धारण के जो तत्व हैं, किराया, मजदूरी, ब्याज, लाभ, ये सभी शामिल हैं। ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा इनमें सभी। Q S world university ranking 2022 में किस विश्वविद्यालय ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? Massachusetts Institute of Technology, option D हो जाएगा, Massachusetts Institute of Technology. Udaipur विज्ञान केंद्र का उद्घाटन निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में किया गया है? त्रिपुरा में। किस राज्य के राज्यपाल ने निजी क्षेत्र की 75% नौकरियों को स्थानीय लोगों के लिए आरक्षित करने के विधेयक को मंजूरी दे दी है? हरियाणा सरकार ने। व्हाट्सएप बैंकिंग सेवा शुरू करने के लिए किस बैंक ने व्हाट्सएप के साथ करार किया है? Axis bank. Khelo India winter national games के दूसरे संस्करण में किस राज्य या केंद्रशासित प्रदेश ने पदक तालिका में शीर्ष स्थान हासिल किया है? जम्मू और कश्मीर। विश्व बैंक ने एमएसएमई के लिए भारत में रूफटॉप सोलर प्रोग्राम को बढ़ावा देने के लिए क्रेडिट गारंटी योजना शुरू करने की योजना बनाई है। इस योजना का मूल्य क्या होगा? 100 मिलियन होगा। ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में मिलियन प्लस श्रेणी में कौन सा शहर शीर्ष शहर के रूप में उभरा है? बेंगलुरु। खेल मंत्रालय ने 10 साल बाद किस महासंघ को मान्यता दी है? जीएफआई को। संविधान सभा के लिए संवैधानिक सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? संविधान सभा के लिए सर बी एन राव को संवैधानिक सलाहकार के लिए नियुक्त किया गया था। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, sir B N Rao. Starship prototype rocket S N ten को किस संगठन द्वारा सफलतापूर्वक लॉन्च और परीक्षण किया गया है? स्पेस एक्स के द्वारा। भारत का पहला मशीन टूल पार्क किस राज्य में खोला जाएगा? कर्नाटक में। कर्नाटक में 530 एकड़ में फैले भारत के पहले एकीकृत मशीन टूल पार्क का विकास किया गया। ब्रह्मोस मिसाइल खरीदने के लिए किस देश ने रक्षा सामग्री और उपकरणों की खरीद समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? फिलीपींस।
यूएनजीए द्वारा भारत द्वारा प्रस्तावित अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष के रूप में मनाने के लिए किस वर्ष को अपनाया गया है? 2023 को अपनाया गया है। किस राज्य सरकार ने युवाओं को मुफ्त कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए आईबीएम के साथ सहयोग किया है? गोवा सरकार ने युवाओं को मुफ्त कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए आईबीएम के साथ गठजोड़ किया है। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, गोवा सरकार। निम्नलिखित में से किसने दक्षिण एशियाई डिजिटल मीडिया पुरस्कारों में वर्ष 2020 का चैंपियन प्रकाशक जीता है? द हिंदू ग्रुप ने। भारत में अधिकांश आभूषण बनाने के लिए 22 कैरेट का उपयोग होता है। इसमें दो कैरेट किस धातु को मिलाया जाता है? आभूषण बनाने में सोना में तांबा मिलाया जाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा तांबा। दोस्तों, इससे पहले चैनल पर डॉक्टर रजनीश कुमार सर के द्वारा bpsc के लिए एक प्रैक्टिस सेट निकाला गया था, वो हमने कंप्लीट करा दिया है। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, उसमें टोटल पंद्रह प्रैक्टिस सेट आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमि अभिलेख डिजि डिजिटलीकरण सूचकांक 2021 की सूची में पहले तीन राज्यों में से कौन सा है? मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा। किस राज्य सरकार ने भारत तिब्बत चीन सीमा क्षेत्रों में तीन आदर्श गांवों को विकसित करने का निर्णय लिया है? अरुणाचल प्रदेश ने। किस बैंक ने रुपे सॉफ्टी ओएस लॉन्च करने के लिए भारत में डिजिटल भुगतान के लिए भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम और अम्ब्रेला इकाई के साथ भागीदारी की है? एसबीआई भुगतान। भारत के आर्थिक सर्वेक्षण 2020 से 21 का विषय थीम जो है वो क्या है? भारत के आर्थिक सर्वेक्षण 2020 से 21 का विषय थीम जो रहा है जीवन एवं आजीविका की रक्षा, saving lives and livelihood. Option A right answer हो जाएगा, जीवन एवं आजीविका की सुरक्षा। सॉलिड फ्यूल डक्टेड रैमजेट तकनीक का सफल उड़ान परीक्षण किसने किया है? डीआरडीओ ने किया है। भारत ने किस तारीख को चाबहार दिवस मनाया है? चार मार्च को। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में एक ओवर में छह छक्के लगाने वाले तीसरे क्रिकेटर कौन बने हैं? Kieron Pollard. C S I R N I O ने नब्बे दिवसीय वैज्ञानिक क्रूज मिशन कहाँ शुरू किया है? हिंद महासागर में। दुनिया का पहला प्लेटिपस अभयारण्य कौन सा देश बना रहा है? ऑस्ट्रेलिया। उस रोबोटिक हेलीकॉप्टर का नाम क्या है जिसे नासा के परसिवरेंस रोवर द्वारा संचालित किया गया?
इंजेन्यूटी, ऑप्शन बी हो जाएगा इंजेन्यूटी। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी की पहली विश्व टेस्ट चैंपियनशिप का खिताब भारत को हराकर किस देश ने जीता? न्यूजीलैंड। भारत के किस पड़ोसी राष्ट्र में 1 फरवरी 2021 को वहां की सेना ने लोकतांत्रिक सरकार को निलंबित कर स्वयं सत्ता संभाल ली? म्यांमार ने। निम्नलिखित में से किसका संबंध किसान आंदोलन से नहीं रहा है? नील आंदोलन का संबंध किसान आंदोलन से था, रामोसी विद्रोह का भी था, पावना विद्रोह ये भी किसान आंदोलन से संबंधित था, बारदोली सत्याग्रह ये भी ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा इनमें सभी। किस महिला खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दस हजार रन बनाकर पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बन गई है? मिताली राज। भारत में विनिर्मित की जा रही कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के मामलों में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? यहाँ पर आपको सही को चुनना है। पहला देखिए, Covishield Serum Institute of India पहला सही है, कोवैक्सीन भारत बायोटेक ये भी सही है, नोवेल कोरोना वायरस 2019 N C O V vaccine Cadila health care limited ये भी सही है, स्पुतनिक भी कोविड नाइन्टीन डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज ये भी सही है। ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा इनमें सभी। शिमला सम्मेलन कब आयोजित हुआ था? 25 जून 1945 को। ली कमीशन निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? भारतीय सिविल सेवा से। ली कमीशन ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत सरकार के भारतीय लोक सेवा के विशिष्ट गठन पर विचार करने के लिए 1933 में नियुक्त किया गया था। इसका अध्यक्ष लॉर्ड ली फरहेम था। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत सचिव का पद निम्नलिखित में से किसके द्वारा बनाया गया था? अठारह सौ अंठावन का भारत शासन अधिनियम के द्वारा। दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने सर्वप्रथम अपने विचारों को स्पष्ट करते हुए कहा कि राज्य का आधार प्रजा का समर्थन होना चाहिए? जलालुद्दीन खिलजी। भारत शासन अधिनियम 1835 के द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसे दी गई थी? गवर्नर जनरल को दे दी गई थी। निम्नलिखित में रामानंद के शिष्य कौन नहीं हैं? रामानंद के शिष्यों की संख्या 12 है, जिनमें कबीरदास, रैदास, धन्ना, पीपा ये भी शामिल हैं। ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा इनमें सभी। भारत में जिस समय रॉलेट एक्ट लागू किया गया उस समय यहाँ का वायसराय कौन था?
लॉर्ड चेम्सफोर्ड के काल में क्रांतिकारी गतिविधियों के दमन हेतु रॉलेट एक्ट लाया गया था। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड चेम्सफोर्ड के काल में। भवानी मंदिर की रचना किसके द्वारा की गई थी? भवानी मंदिर को एक गुमनाम पत्रिका के रूप में अरविंद घोष द्वारा लिखा गया था। अरविंद घोष क्रांतिकारी होने के साथ ही दार्शनिक, लेखक एवं कवि थे। 1914 में उन्होंने आर्य नामक मासिक दार्शनिक पत्रिका शुरू की। तो Aurobindo Ghosh, option A right answer हो जाएगा अरविंद घोष। भारत में रेलवे लाइन का विकास किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? भारत में रेलवे लाइन का विकास का कार्य जो है सर्वप्रथम डलहौजी के शासनकाल में मुंबई से ठाणे के बीच हुआ था। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी के काल में। लॉर्ड डलहौजी के समय टेलीग्राफ एवं डाक सुधार भी किया गया था। भारत विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? जे बी कृपलानी उन्नीस सौ सैंतालीस में सत्ता हस्तांतरण के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। ऑप्शन ए हो जाएगा जे बी कृपलानी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग औपचारिक रूप से रखी गई थी? लाहौर अधिवेशन में। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में हुए कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग औपचारिक रूप से रखी गई थी। इसके अलावा कार्यकारिणी समिति को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने की अनुमति दी गई थी। निम्नलिखित में से कौन काकोरी षड्यंत्र का हिस्सा नहीं थे? काकोरी षड्यंत्र जो 9 अगस्त 1925 ईस्वी को काकोरी नामक स्थान पर घटित हुई, जिसको रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खान, राजेंद्र लाहिरी, चंद्रशेखर आजाद, स्वर्ण सिंह, रोहन सिंह आदि द्वारा अंजाम दिया गया था। भगत सिंह काकोरी षड्यंत्र से शामिल नहीं थे। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भगत सिंह। फिनिक्स फॉर्म की स्थापना किस व्यक्ति द्वारा की गई थी? महात्मा गांधी ने जॉन रस्किन के अनटू दी लास्ट के पठन से प्रेरित होकर 1904 ईस्वी में डरबन के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में सत्याग्रह, सर्वोदय और अहिंसा पर प्रयोग करने हेतु फिनिक्स फॉर्म की स्थापना की। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी। मुस्लिम लीग ने प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस कब मनाया? 16 अगस्त 1946 को। हिंदू महासभा की स्थापना कब हुई? हिंदू महासभा की स्थापना 1915 में मदन मोहन मालवीय के नेतृत्व में कासिम बाजार के महाराजा की अध्यक्षता में हुई। ऑप्शन बी हो जाएगा 1915 ईस्वी में। 1930 में किसने इंडियन रिपब्लिकन आर्मी के नाम पर स्वाधीनता उद्घोषणा जारी की थी?
सूर्यसेन ने। निम्नलिखित में से किनका संबंध हमारे राष्ट्र ध्वज के डिजाइन से है? पिंगली वेंकैया को राष्ट्र ध्वज को डिजाइन करने के लिए जाना जाता है। 1931 में कांग्रेस के कराची के अखिल भारतीय सम्मेलन में इस ध्वज को सर्वसम्मति से स्वीकार किया गया। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा पिंगली वेंकैया। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किस रियासत ने कांग्रेस का समर्थन नहीं किया? सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान मैसूर रियासत ने कांग्रेस का समर्थन नहीं किया, जबकि बाद में प्रथम गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। ऑप्शन बी हो जाएगा मैसूर रियासत। संस्कृत व्याकरण अष्टाध्यायी का रचयिता कौन थे? अष्टाध्यायी आठ अध्यायों वाली पाणिनि द्वारा छः से पाँचवीं शताब्दी ईसा पूर्व में रचित संस्कृत व्याकरण का एक प्राचीन ग्रंथ है। ऑप्शन बी हो जाएगा पाणिनि के द्वारा रचित किया गया है। निम्नलिखित में से वैदिक साहित्य का सही क्रम कौन सा है? वैदिक साहित्य का, तो यहाँ पर जो है वैदिक साहित्य का जो सही क्रम है वैदिक संहिताएं, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद। निम्नलिखित में से कौन सी लिपियां अशोक के अभिलेखों में प्रयुक्त हुई? अशोक के अभिलेखों में ब्राह्मी, खरोष्ठी एवं अरामाइक लिपि जो है प्रयुक्त हुई है। भारत के प्राचीनतम पंचमाढ़ आहत सिक्के मुख्यतः किस धातु के बने होते थे? चांदी के बने होते थे। यहाँ पर देखिए मिलान करने वाला है लेखक और रचनाएं। तो पहला देखिए मेगस्थनीज, मेगस्थनीज का जो रचनाएं हैं इंडिका है। टॉलमी, टॉलमी का जो है जियोग्राफी, प्लिनी नेचुरल हिस्टोरिका, ह्वेनसांग, सी यू की। ऑप्शन सी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। किस काल में सर्वप्रथम कृषि उत्पादन शुरू हुआ? नवपाषाण काल में। ऑप्शन बी होगा नवपाषाण काल। मुगल काल में शेर मंडल निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? हुमायूं का पुस्तक से। ऑप्शन ए हो जाएगा हुमायूं का पुस्तकालय से संबंधित था। शेरशाह और अकबर के बीच भू राजस्व प्रशासन के संबंध में कौन सा व्यक्ति संबंधित था? टोडरमल। ऑप्शन डी हो जाएगा। भू राजस्व प्रशासन की कड़ी के रूप में शेरशाह और अकबर के बीच टोडरमल था, जिसने पहले शेरशाह के दरबार में काम किया था, बाद में अकबर के दरबार में नियुक्त किया गया था। किस शासक ने सुलह ए कुल की नीति अपनाई थी? अकबर ने सार्वभौमिक शांति व भाईचारा बनाए रखने के लिए सुलह ए कुल की नीति अपनाई थी। ऑप्शन बी हो जाएगा अकबर के द्वारा। सिक्कों पर टकसाल का नाम लिखवाने एवं अपनी छवि अंकित कराने की प्रथा किसने शुरू की? जहांगीर के द्वारा शुरू की गई। चोल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी?
850 ईस्वी में यानी नौवीं सदी के अंत में विजयालय ने कांची के पल्लवों को पराजित करके कोल चोल साम्राज्य की स्थापना की थी। ऑप्शन सी हो जाएगा, विजयालय के द्वारा चोल साम्राज्य की स्थापना की गई थी। नेपाल की सीमा के साथ साथ पूर्व में किशनगंज से लेकर पश्चिम में पश्चिम चंपारण तक किस मिट्टी का विस्तार है? तराई मिट्टी का। इनमें से किस राज्य में अरावली की पहाड़ियां हैं? राजस्थान में। निम्नलिखित में से कौन सी भू आकृति का निर्माण नदी की अपरदन क्रिया द्वारा होता है? गॉर्ज का। निम्नलिखित में से कौन वलित पर्वत उदाहरण नहीं है? सिएरा नेवादा। सिएरा नेवादा ये जो है ब्लॉक पर्वत के उदाहरण हैं। भारत में जनजातियों का उसके आबादी के अनुसार सही क्रम है। भील, गोंड, संथाल जनजाति। दलहन में तिलहन में सर्वाधिक उत्पादन करने वाले राज्य हैं। भारत में दलहन एवं तिलहन में सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य मध्य प्रदेश है। ऑप्शन ए होगा मध्य प्रदेश। निम्न में से किस देश में ग्रेट स्लेव झील स्थित है? कनाडा में। निम्न में से किस गोलार्ध में हम्बोल्ट जलधारा बहती है? दक्षिणी गोलार्ध में। इनमें से किस स्थान पर धारवाड़ का पठार है? कर्नाटक में। चुक्सी सागर निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? आर्कटिक महासागर में। सुदूर दक्षिण में स्थित लैंडलॉक्ड देश कौन सा है? लेसोथो। ऑप्शन सी हो जाएगा लेसोथो। किलिमंजारो पर्वत किस देश में स्थित है? तंजानिया में। निम्नलिखित में से किस प्रदेश के पौधों में ट्री रिंग सर्वाधिक दृश्यमान होते हैं? समशीतोष्ण पौधे में। अगला क्वेश्चन देखिए, सिमसा, हिमावती, भवानी किस नदी की सहायक नदियां हैं? कावेरी नदी की। कर्मेथोडियम इंडिकम नाम की एक नई अल्पाइन प्रजाति किस राज्य में पाई जाती है? अरुणाचल प्रदेश में। कौन सा संगठन अंटार्कटिक हिमखंडों को ट्रैक करता है? USA National Ice Centre. Polar Silk Road निम्नलिखित में से कौन देश बना रहा है? चीन। अगला क्वेश्चन, भारत के कितने राज्य पाकिस्तान के साथ सीमा साझा करते हैं? पाकिस्तान के साथ पंजाब, राजस्थान और गुजरात साझा करते हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा तीन राज्य, जबकि दो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख भी सीमा साझा करते हैं।
चित्रकूट जलप्रपात, जिसे भारत का नियाग्रा जलप्रपात की संज्ञा दी जाती है, किस नदी पर स्थित है? चित्रकूट जलप्रपात इंद्रावती नदी पर इंद्रावती नदी पर स्थित है। यह जलप्रपात छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में स्थित है। ऑप्शन सी हो जाएगा इंद्रावती। निम्नलिखित स्थल और अवस्थियों में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? पहला देखिए, नंदा देवी उत्तराखंड, ये सही है। पंचमढ़ी मध्य प्रदेश, ये भी सही है। सिमलीपाल उड़ीसा राइट है। नोकरेक मेघालय, ये भी सही है। ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित राष्ट्रीय उद्यानों और वहां के प्रसिद्ध पशुओं के असंगत जोड़े का चयन कीजिए। पहला काजीरंगा एक सींग वाला गेंडा, पहला सही है। ऑप्शन बी गिर एशियाई सिंह, ये भी सही है। दाचीगामा सफ़ेद भालू, तो ये गलत है। दाचीगामा जम्मू कश्मीर में कश्मीरी हिरन के लिए फेमस है। इसके बाद केवलादेव नेशनल पार्क सफ़ेद बाघ, तो ऑप्शन डी भी जो है इसका गलत है। Keoladeo national park Siberian crane के विशिष्ट प्रजाति से संबंधित है। ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, एक से अधिक। भोपाल गैस कांड में कौन सी गैस लीक हुई थी? 2 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल गैस कांड में मिथाइल आइसोसाइनाइट गैस लीक हुई थी। ऑप्शन बी हो जाएगा मिथाइल आइसोसाइनाइट। इको मार्क का चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है? लेबल लगाने की व्यवस्था। चिकित्सा के क्षेत्र में गोल्डन आवर इनमें से किससे संबंधित है? हार्ट अटैक से। मनुष्य के शरीर के रक्त का पीएच मान कितना होता है? 7.4 होता है। एक व्यक्ति दुर्घटना में घायल हो गया, उसके रक्त समूह की जांच के लिए समय नहीं है, उसे निम्न में से कौन सा रक्त दिया जाना चाहिए? ओ निगेटिव, ऑप्शन डी हो जाएगा। ओ निगेटिव ब्लड ग्रुप को सर्वदाता, ए बी ब्लड ग्रुप को सर्वग्राही रक्त ग्रुप कहा जाता है। जब तक व्यक्ति वृद्ध होते जाता है तो सामान्यतया उसका रक्त का दाब उम्र के बढ़ने के साथ साथ मानव में रक्त का दाब बढ़ जाता है। ऑप्शन ए हो जाएगा बढ़ जाता है। क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग किस कार्य में होता है? द्रव्य द्रव मिश्रण से पदार्थों को अलग करने में। निम्नलिखित तत्वों में किसका परमाणु भार एवं परमाणु संख्या लगभग समान है? हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन नहीं होता, इसलिए अतः उसमें परमाणु भार केवल प्रोटॉन के कारण ही होता है। फलस्वरूप परमाणु भार एवं परमाणु संख्या दोनों समान है हाइड्रोजन में। ऑप्शन सी हो जाएगा। एक तत्व में इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉनों की संख्या क्रमशः 18 तथा 20 है। इस तत्व की द्रव्यमान संख्या कितनी है?
किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्याओं का योग उस परमाणु की द्रव्यमान संख्या कहलाती है। तो यहाँ पर जो है प्रोटॉन की संख्या 18 है और न्यूट्रॉन की संख्या 20 है, तो टोटल 38 हो गया। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, द्रव्यमान संख्या 38। यहाँ पर स्तंभ ए को बी के साथ मिलान करना है, तो चलिए मिलान कर लेते हैं। फॉर्मिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल जो है चींटी के डंक में, साइट्रिक अम्ल नींबू में होता है, टार्टेरिक अम्ल इमली में। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा इसका। लोहा जिससे प्राप्त किया जाता है वह है, लोहा हेमेटाइट से प्राप्त किया जाता है। अम्लराज एक्वा रजिया में पाया जाता है। एक भाग नाइट्रिक अम्ल एवं तीन भाग हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। एक नैनोमीटर निम्नलिखित में से किसके बराबर होता है? Ten to the power minus seven centimetre के बराबर होता है। पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? द्रव्यमान। एक व्यक्ति एक संवेदनशील तराजू पर खड़ा है, यदि वह गहरी सांस अंदर लेता है तो तराजू की रीडिंग क्या होगी? तराजू की रीडिंग जो है वो घटेगी। सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है, क्यों? क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। प्रतिरोध का मान क्या होगा यदि परिपथ में विद्युत धारा 10 एम्पियर तथा विभवांतर 12 वोल्ट हो? 1.22 होगा। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा 1.2। यदि चलती हुई वस्तु का वेग दोगुना हो जाए तो वस्तु की गतिज ऊर्जा क्या होगी? गतिज ऊर्जा 4 गुना हो जाएगी। ऑप्शन डी हो जाएगा 4 गुना। नीचे उपकरण एवं उसका ऊर्जा रूपांतरण दिया गया है, इनमें कौन सा समूह सही है? तो यहाँ पर जो है आपको सही को चुनना है। पहला देखिए डायनेमो, डायनेमो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, तो ये जो है गलत है। डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन जो है करता है। विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, तो ये सही है। सौर सेल सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, तो ये भी सही है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 2 एवं 3। मरुस्थल में मृग मरीचिका उत्पन्न होने के क्या कारण हैं? प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। सेल्सियस स्केल पर मानव शरीर का सामान्य तापमान होगा 37 डिग्री सेल्सियस। किस सिद्धांत पर जेट इंजन कार्य करता है? रैखिक संवेगन, रैखिक संवेग संरक्षण पर।
फाउंटेन पेन के आविष्कारक कौन थे? वाटरमैन। निम्नलिखित वैज्ञानिकों में से किसने नवीन सापेक्षता सिद्धांत प्रतिपादित किया था? जे बी नर्लीकर। निम्न में कौन सा हार्मोन गैसीय अवस्था में पाया जाता है? एथिलीन एक पादप हार्मोन है जो गैसीय अवस्था में पाया जाता है। ऑप्शन बी हो जाएगा एथिलीन। इसके बाद मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है, तो इसको आप आराम से सॉल्व कीजिए। इसका जो राइट आंसर है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। एक थैले में कुल दस गेंद हैं, जिनमें से कुछ लाल तथा शेष सफ़ेद हैं। सभी गेंदों का औसत मूल्य अट्ठाईस रुपया प्रति गेंद है। यदि लाल गेंदों का औसत मूल्य पच्चीस रुपया प्रति गेंद हो तथा सफ़ेद गेंदों का औसत मूल्य तीस रुपया प्रति गेंद हो तो सफ़ेद गेंदों की संख्या कितनी है? सफ़ेद गेंदों की संख्या छः है। चाय के मूल्य में दस प्रतिशत कमी होने पर एक व्यापारी बाईस हज़ार पाँच सौ रुपया में पच्चीस किलोग्राम चाय अधिक खरीद सकता है, तो चाय का मूल्य प्रति किलोग्राम कितना है? प्रति किलोग्राम एक सौ रुपया होगा। एक रुपया पचास पैसा तथा पच्चीस पैसे के तीन सौ अठहत्तर सिक्कों के मूल्यों का अनुपात तेरह रेशियो ग्यारह रेशियो सात है। इनमें से पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी है? एक सौ बत्तीस है। पाँच रेशियो छः के अनुपात में पूंजी लगाकर ए तथा बी साझे में कोई व्यापार प्रारंभ करते हैं। आठ मास बाद ए अपनी पूंजी वापस ले लेता है। यदि वर्ष के अंत में लाभांश पाँच रेशियो नौ के अनुपात में हो तो बी ने अपनी पूंजी कितने समय के लिए निवेश किया? तो बी जो है अपनी पूंजी बारह महीनों के लिए निवेश किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, छः लड़के या चार पुरुष एक कार्य को अठारह दिन में समाप्त कर सकता है। तीन लड़के तथा दस पुरुष मिलकर इसे कितने दिन में पूरा करेंगे? इसे छः दिन में पूरा करेंगे। साठ किलोमीटर पर आवर की चाल से जा रही 240 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी अपनी विपरीत दिशा में 48 किलोमीटर पर आवर की गति से आ रही एक 270 मीटर लंबी रेलगाड़ी को कितने समय में पार करेगी? 17 सेकेंड में। P के किस मान के लिए समीकरण p x square minus two root under five x plus four equal to zero के मूल वास्तविक तथा बराबर होंगे? बी पूर्णांक, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा वन पूर्णांक वन बाई फोर। श्रेणी का अगला पद ज्ञात करें। दो सौ अट्ठाईस, दो सौ चौबीस, दो सौ चार, एक सौ बहत्तर, एक सौ आठ। इसके बाद क्या आएगा? इसके बाद आठ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 100 मीटर दौड़ में ए इस दूरी को 36 सेकेंड में तथा बी 45 सेकेंड में तय करता है। इस दौड़ में ए बी को कितने मीटर से हराता है? ए जो है बी को 20 मीटर से हराता है। ऑप्शन ई राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक लड़के की तस्वीर की ओर इशारा करते हुए सुरेश कहा, वह मेरी माँ के इकलौते बेटे का बेटा है। किस प्रकार सुरेश उस लड़के से संबंधित हैं? पिता के रूप में। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, पिता के रूप में। दोस्तों आज के वीडियो में Edu teria set सेवन कंप्लीट हो गया। कैसा लगा ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक करना मत भूलिए, जिससे मेरा मोटिवेशन बना रहता है। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।